की अलो फ्रेंट्स रियां डोर्रा के टॉक्स की इसे पीसूड में आपका स्वागत है इस बार बहुत सारी हमारे दोस्तों ने पेंक्रियाज की अक्रियाज की वारे में जानना चाहे उसकी उपर अज़ ऑफर दोसरी के अंदर एक छुपा हुआ अंग है, वो एक तरह से सबसे ज़्यादा छुपा हुआ अंग है, यह भी कहो, यह आमासे के पीछे रहता है, मचली की तरह का होता है, इसके तीन हिस्से हैं, हैड, बॉड़ी, टीन, बजने इसका किवल औस तन 90 ग्रामी होता है, लेकिन आ वो बाइल से मिलकी, या पित से मिलकी खाने को पचाने का काम करता है, उसमें फैट, प्रूटीन, कार्वएट, तीनों को पचाने के लिए, माग कार्वणीट आइंस होते हैं, और तीन तरह के इंजाब होते हैं, जिसमें लाइपीज, अमाईलेज और प्रोटीज, जो खान आज अपन सबसे पहले जानते हैं कि Pencri now he ko kे FREका है वह कैसे काम करता है फेक्स तरह की गृंद है जो एक्सोटेkt। का काम करती है और एंडोक्राइन का काम करती है तो एक्सुक्राइन जो पार्ट है वो पंक्रेटिक जूस बनाता है पंक्रियाज का 99% हिस्सा तो एक्सुक्राइन ही है जो बाइक करनेट आइंस सिक्रेट करता है और तीन तरह के अपने जाने थे एमाइलेज, लाइपेज और प्रोटीज, तीनों एंजाइम्स को बनाता है और पैंक्रेटिक जूस के साथ डुडीनम में पहुंचाता है फिर उसके बाद में एंडोक्राइन वाला पार्ट है जो हार्मोनल पार्ट है वो सीधे ब्लड में रिलीज होता है और हर्मोनल एफेक्ट लाता है तो उसमें क्या होता है, वो कैसे काम करता है तो उसमें चार तरह की सेल होती है जो पूरे पैंक्रियाज में बिख्री होई होती है तो उसमें पहले नमबर की सेल, अलफा सेल है उसमें से glucagon नामका हर्वोन सिक्रेट होता है जो ग्लुकोज के लेविल को बढ़ाता है दूसरी तरह की सेल होती है, बीटा सेल होती है, जिसको बीटा सेल ऑफ लेंगर हींस कहते है वो सबसे बोडी का सबसे इंपोर्डेंट हर्वोन इंसुलिन को सिक्रेट करती है इंसुलिन की कमी अगर हो जाती है तो डाइपटीज आदमर्श के शरीर में पैदा हो जाती है जो इंसुलिन डिपेंडेट डाइपटीज होती है और किसी को बाई चांस बीटाचेज की कमी हो जाती है या इंसुलिन का बनना बंद हो जाता है उसको लाइफ लॉंग फिर भाहर से इंसुलिन लेनी पड़ती है फिर उसके बाद में डेल्टा सेल जो सोमेटो इस्टेटीन नाम का हर्मन बनाती है वो इन दोनों पर कंट्रोल रखती है ग्लुकागोन पर भी और इंसुलिन पर भी इनकी सिक्रीशन को कम करता है फिर उसके बाद में चौथी हैं इंट्रोक्रोंफिन सेल्स जो परिप्टाइड गेस्ट्रिन और अमाइलीस तीनों तरह की हर्मोन ये बनाती है जो हाइड्रोक्लोरिक एसेड इस्टोमर् इसका पार्ट है जो सरी के लिए बहुत इंपोर्डेंट है फिर उसके बाद अपनी जानते हैं मालूप पैंक्रियाज है तो उस पर क्या क्या मीमारी हो जाती है तो सबसे पहले नंबर पर है पैंक्रेटाइडिस पैंक्रेटिस दू तरह की होती है एक्यूट और क्रोंइक एक्यूट तो ज्यादा एलकोल लेने से ज्यादा शराब पीने से या अपने पिस्टी वार जाना था जो पित की तली में पत्री है वो इस जगे आखे अटक जाती है पैंक्रियाज में तो पैंक्रेटाइडिस पैदा करते हैं दूसरी तरह की क्रोंइक पैंक्रेटाइडिस में क्या होगा कि जो प्रक्रेटिक जूस अपने जाना तर दो से ती लिटर सी क्रूट हो रहा है उसका सीक्रेशन धीरे-धीरे कम हो जाए उससे सरी में तरह तरह की तक्षट पेदा होंगे दूसरी तरह की है डाइवटीज और तीसरी विज्व बीमारी है अगली बार में जो यह बीमारी है और पेंक्रेटिक कैंसर इनके बारे में आपन जानेगे निच्चिती आपको इससे बहुत फायदा मिलेगा और अच्छी जानकारी भी मिलेगी अगर कुछ आप और जानना चाहते हैं तो आपी सजेस्ट करें के क्या जानना चाहते हैं, comment में लिखें, thank you, thank you very much, चैनले को like करें, comment करें, share करें, subscribe करें, thank you, thank you.